भारत के इतिहास में ऐसे कई मौके आए जब राष्ट्रहित में महिलाओं ने हंसते हंसते देश के लिए अपना बलिदान दे दिया। आज हम आपको इतिहास की उस घटना के बारे में बताते हैं जब एक रानी ने विवाह के मात्र सात दिन बाद अपना शीश स्वयं अपने हाथों से काट कर पति को निशानी के तौर पर रणभूमि में भिजवा दिया, जिससे उनका पति अपने कर्तव्य पथ से हट ना जाए। बात उस समय की है जब मेवाड़ में सिसोदिया राजवंश के एक महान शासक महाराणा राज सिंह प्रथम का शासन था। उन दिनों दिल्ली का बादशाह औरंगजेब था। इन्हीं दिनों चारुमती किशनगढ़ की एक राजकुमारी थी। इनकी सुंदरता के कारण औरंगजेब ने किशनगढ़ के राजा मान सिंह के पास चारुमती से विवाह का प्रस्ताव भेजा। राजकुमारी इसके लिए तैयार नहीं थी, इसलिए उन्होंने मेवाड़ के महाराणा राज सिंह से मदद मांगी और साथ ही उनसे विवाह का प्रस्ताव भी भेजा। राणा राज सिंह राजकुमारी का मान रखने के लिए उनसे विवाह करने किशनगढ़ पहुंचे। इसी समय औरंगजेब अपनी सेना लेकर मेवाड़ की ओर चल पड़ा। उस समय रतन सिंह चूड़ावत मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के सामंत थे। विवाह होने तक मुगल सेना को रोकने का काम राणा राज सिंह ने सरदार चूड़ावत को दिया, जिनकी हाल ही में हाड़ा राजपूत सरदार संग्राम सिंह की बेटी हाड़ी रानी सहल कंवर से विवाह हुआ था। वीर सरदार चूड़ावत ने राणा राज सिंह को विश्वास दिलाया कि जब तक आप राठौर कन्या का पारिग्रहण कर वापस नहीं आएंगे तब तक मैं शाही सेना को मार्ग में ही रोके रखूंगा। सरदार चूड़ावत ने राजधानी में युद्ध का डंका बजवा दिया। युद्ध क्षेत्र की ओर जाते समय सरदार चूड़ावत ने अपनी नवविवाहिता पत्नी हाड़ी रानी को देखा और वो उनको देखकर चिंतित हो गए। हाड़ी रानी ने अपने पति की मनोस्थिति को समझा और उन्होंने अपने पति से बोला कि आप मेरी चिंता मत करिए और विजय की कामना के साथ उन्हें युद्ध के लिए विदाई दे दी। सरदार चूड़ावत जोश से भरे अपनी सेना के साथ अपने प्रिय घोड़े पर चढ़कर हवा से बातें किए हुए चले जा रहे थे, किंतु उनके मन में रह रहकर अपनी पत्नी की याद आ रही थी। उन्होंने मार्ग से अपनी पत्नी को एक संदेशवाहक से संदेश भेजा कि उन्हें उनकी बहुत याद आ रही है, इसलिए कोई निशानी वो उस संदेशवाहक के हाथ अवश्य भेजें जिसको देखकर उनका मन हल्का हो जाए। हाड़ी रानी पत्र को पढ़कर सोच में पड़ गई। युद्ध में गए पति का मन यदि रानी में लगा रहे तो वो शत्रु से कैसे लड़ेंगे और कैसे विजयी होंगे। इसके बाद रानी के मन में एक विचार आया। उन्होंने सैनिक से कहा कि मैं तुम्हें अपनी अंतिम निशानी दे रही हूँ, इसे थाल में सजाकर सुंदर वस्त्र से ढककर अपने वीर सेनापति के पास पहुंचा देना, किंतु ध्यान रहे कि इसे कोई और न देखे, इसे स्वयं इसे स्वयं वही खोलकर देखें। इसके साथ ही उन्हें मेरा यह पत्र भी आप दे देना। हाड़ी रानी ने अपने उस पत्र में लिखा कि प्रिय, मैं आपको अपनी अंतिम निशानी भेज रही हूँ। आपके मोह के सभी बंधनों को मैं काट रही हूँ। अब आप बिना किसी मोह के अपने कर्तव्य का पालन करें।
पत्र लिखकर हाड़ी रानी ने उस पत्र को सिपाही को दे दिया और पलक झपकते ही अपने कमर से तलवार निकालकर एक झटके में अपने सर को धड़ से अलग कर दिया। रानी का शरीर धरती पर लुढ़क गया। इसको देखकर सिपाही के नेत्रों में आंसुओं की धारा बह गई। सैनिक खुद को मजबूत कर स्वर्ण थाल में हाड़ी रानी के कटे सिर को लेकर युद्ध भूमि की ओर दौड़ पड़ा। सिपाही को देखकर सरदार स्तब्ध रह गए। उन्हें समझ में नहीं आया कि उसकी आंखों से आंसू क्यों बह रहे हैं। धीरे से सरदार सिपाही से बोले कि रानी की निशानी ले आए। सिपाही ने कांपते हुए हाथों से थाल को सरदार की ओर बढ़ा दिया। चूड़ावत सरदार फटी आंखों से थाल में पत्नी का शीश देखते रह गए। उनके मुख से केवल इतना निकला कि अरे रानी, यह आपने क्या किया? हाड़ी रानी के शीश को देखकर सरदार चूड़ावत के सारे मोह के बंधन टूट गए। कहा जाता है कि चूड़ावत ने उस शीश को अपने गले में बांधकर शत्रुओं का डटकर मुकाबला किया और औरंगजेब की सेना को आगे नहीं बढ़ने दिया। रतन सिंह इस युद्ध में विजयी हुए और वीर गति को प्राप्त हुए। हाड़ी रानी के इस बलिदान को राजस्थान में लोग आज भी पूछते हैं। लोक गीत गायक उनकी वीरता और साहस से संबंधित गीतों में उनकी कहानी का गुणगान करते हैं। यदि देखा जाए तो इस विजय का श्रेय किसे दिया जाए? राणा राज सिंह को, सरदार चूड़ावत को, हाड़ी रानी को या उनकी उस अनोखी निशानी को? संभवतः इसके लिए अपने अपने तर्क हो सकते हैं, लेकिन इस युद्ध का अगर किसी को भी श्रेय जाता है तो वो नाम है वीरांगना सलेर कंवर हाड़ी रानी को, जिन्होंने अपने प्राणों की आहुति देने से पहले एक बार भी नहीं सोचा। रानी के इस बलिदान को सरदार ने व्यर्थ नहीं जाने दिया। हमारा सादर नमन है उन वीर रानी को।